Hi guys, welcome back to our channel auto space. पिछले वीडियो में हम बताए थे एयर ब्रेकिंग सिस्टम में एयर कंप्रेसर का क्या काम है या कैसे एयर को डिलीवरी करते हैं। तो आज हम लोग जानेंगे एयर कंप्रेसर के बाद जो मेजर कंपोनेंट रहता है वो है D D U या Q S P V, quadruple system protection valve. So ये सिस्टम हम जानेंगे और ये सेशन जो है बहुत इंटरेस्टिंग होते जा रहा है और अब वीडियो का एंड तक बने रहिए। ये कैसे D D U है, Air dryer और Q S P V कैसे काम करते हैं, ये सबका पूरा जानकारी लेने के लिए चलिए हम देखते हैं इस बोर्ड में। तो हम यहाँ पे एक Air dryer का पिक्चर बना हुआ है और वो बाद में Q S P V quadruple system protection valve दोनों के बारे में आज जानेंगे। पहले हम D D U के बारे में जानते हैं। इनर कंस्ट्रक्शन पहले देख लेते हैं। कंस्ट्रक्शन मेन है डेसिकेंट बेड बोल के फिल्टर आता है जो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, और डेसिकेंट बेड के नीचे आता है कॉलिशन फिल्टर। कॉलिशन फिल्टर का काम है एयर में जो भी ऑयल पार्टिकल रहेगा वो ऑयल पार्टिकल को सेपरेट करने के लिए, मतलब वो आगे जाने नहीं देगा, वहीं उसको ऑयल पार्टिकल को एयर से सेपरेट कर लेगा। और Air dryer के अंदर और एक चीज आता है वो है unloader valve. Basically air dryer के अंदर तीन चीज ही आता है और नीचे जो है वो साइलेंसर आप बोल सकते हैं या एग्जॉस्ट पोर्ट जो भी आप बोल सकते हैं। तो हम देख लेते हैं डेसिकेंट बेड। अभी यह जो एयर इंटेक हो रहा है, कंप्रेसर जो कंप्रेस करके एयर को भेज दिया, एयर इंटेक हो गया आपका Air dryer के अंदर। Air dryer के अंदर इंटेक होने के बाद थ्रू अनलोडर valve ये एयर जाएगा, फर्स्ट एंटर करेगा आपको डेसिकेंट बेड के अंदर। डेसिकेंट बेड के अंदर एंटर करेगा, वहां पे ऑयल के अंदर जितना सारे सॉरी एयर के अंदर जितना सारे ऑयल पार्टिकल रहेगा वो ऑयल पार्टिकल को वो एब्जॉर्ब करेगा, मतलब ऑयल पार्टिकल को आगे जाने नहीं देगा। और डेसिकेंट कॉलिशन फिल्टर के बाद जब डेसिकेंट बेड आता है, डेसिकेंट बेड का अंदर से एयर एंटर होगा। डेसिकेंट बेड के अंदर से जैसा एयर एंटर होगा, एयर के अंदर जितना मॉइस्चर है वो यहाँ पे एब्जॉर्ब होगा, मॉइस्चर को सोख लेगा वो। जैसा मॉइस्चर को सोख लिया और ये फ्रेश एयर ड्राई, बिल्कुल फ्रेश एयर ये बाहर से ऐसा बाहर वाला कवर से फिर ऐसा बाहर से आके थ्रू अनलोडर valve ये जाएगा आगे सिस्टम के लिए आउट हो जाएगा। ये बेसिकली काम है। और हम यहाँ पे कॉलिशन कॉलिशन फिल्टर और डेसिकेंट बेड फिल्टर क्यों लगाए हैं? डेसिकेंट बेड फिल्टर आप जानते हैं, डेसिकेंट जैसा आप लोग कुछ इलेक्ट्रिकल चीज परचेस करते हैं, जैसा इलेक्ट्रॉनिक्स, टीवी, माइक्रोवेव जैसा परचेस करते हैं परचेस करते हैं तो बॉक्स का अंदर एक छोटा सा पैक रहता है, उसमें कुछ गोल गोल टाइप का मटेरियल रहता है जो इलेक्ट्रॉनिक्स चीज में जो मॉइस्चर रहता है, मतलब बॉक्स के अंदर जो भी मॉइस्चर है उसको सोख लेते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स को कुछ डैमेज होने नहीं देते हैं। तो वो इसी तरह का एक बेड रहता है, वो डेसिकेंट बेड बोल के एक फिल्टर रहता है डीडी मतलब Air dryer के अंदर। जैसा एयर ये डेसिकेंट बेड का अंदर से इंटर करते हैं, एयर के अंदर जितना मॉइस्चर रहता है वो मॉइस्चर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। तो जैसा फिल्टर होकर बाहर निकला जो एयर वो बिल्कुल फ्रेश रहता है, वो एयर में मॉइस्चर नहीं रहता है। और यहाँ पे हम लोग देखते हैं collision filter. Collision filter air dryer के अंदर क्यों लगाया जाता है? कॉलिशन फिल्टर एयर के अंदर जो भी ऑयल पार्टिकल है वो ऑयल पार्टिकल को अलग करने के लिए। अभी एक सवाल आपका मन में ये होंगे जो ऑयल पार्टिकल एयर के अंदर कहाँ आते हैं, कहाँ से आते हैं? ऑयल पार्टिकल एयर के अंदर इसलिए आते हैं क्योंकि हम कंप्रेसर चला रहे हैं, कंप्रेसर चल रहे हैं, कंप्रेसर को लुब्रिकेटिंग के लिए कंप्रेसर में हम लोग इंजन ऑयल भेज रहे हैं, compressor crankcase, crankshaft connecting connecting rod, piston, इसको लुब्रिकेटिंग के लिए। और लुब्रिकेटिंग के लिए पिस्टन रहता है, मतलब ऑयल जाते हैं। जैसा वो पिस्टन का चारों तरफ पिस्टन रिंग होता है जो ऑयल को स्क्रैप करके नीचे लाने के लिए। अगर वो पिस्टन रिंग ज्यादा वायर आउट हो गया या पिस्टन रिंग टूट गया है या कुछ ऑयल का लीकेज हो गया कंप्रेसर अंदर, जिसके लिए वो ऑयल जैसा कंप्रेसर साक्स करके ऑयल को सॉरी जैसा कंप्रेसर एयर को साफ करके आगे तरफ प्रेशराइज करके भेजते हैं, तो उसी समय अगर ऐसा कुछ सिचुएशन आ गया जैसा पिस्टन रिंग लीकेज हो गया, पिस्टन रिंग टूट गया या ज्यादा वायर आउट हो गया, इसीलिए क्रैंक से ऑयल एयर के साथ मिक्स हो जाता है। सो एयर के साथ मिक्स होने से वो ऑयल आपका Air dryer के अंदर आ जाता है। तो इसी कंडीशन में हमको एयर से ऑयल निकलना बहुत जरूरी है, क्योंकि नहीं तो आगे का जो भी सिस्टम है उसको डैमेज कर सकते हैं। इसीलिए हमको एयर से ऑयल को निकालने के लिए हम लोग कॉलिशन फिल्टर Air dryer के अंदर लगाते हैं और मॉइस्चर निकालने के लिए डेसिकेंट बेड लगाते हैं। तो जैसा फिल्टर हो गया air D D U air dryer के अंदर से बाहर चला गया। और यहाँ पे जो अनलोडर valve है, अनलोडर valve में बेसिकली एयर सिस्टम में जो कार्ट इन प्रेशर होता है, cart in seven point one bar और कार्ट आउट प्रेशर होता है eight point one bar. Cart in और cart in cart out pressure क्या होता है? कार्ट इन प्रेशर ये होता है कि जैसा मेरा सिस्टम में एट पॉइंट वन बार के ऊपर प्रेशर, मतलब एट पॉइंट वन बार हो गया सिस्टम का प्रेशर एयर सिस्टम का, तो उस समय क्या करेगा ये जो अनलोडर valve है ये एयर को मतलब आउट तरफ भेजना बंद कर देगा। जो भी एयर आएगा उसको डायरेक्ट आपको एटमॉस्फेयर में रिलीज कर देगा, मतलब सिस्टम में एयर एट पॉइंट वन बार के ऊपर प्रेशर होने नहीं देगा। यह अनलोडर valve का वही काम है। अभी एयर को जैसे एट पॉइंट वन बार हो गया, एयर को रिलीज कर रहे हैं सिस्टम के, मतलब सिस्टम से बाहर एटमॉस्फेयर में रिलीज कर रहे हैं, तो कब फिर चालू हो गया एयर जाना, जैसे ब्रेक लगाया फिर एयर डाउन हो गया, जैसा एयर डाउन हो जाएगा, जैसा एयर डाउन हो गया सेवन पॉइंट वन बार के नीचे आ जाएगा, फिर ये सिस्टम में एयर भेजना चालू कर देगा। इसीलिए इसको बोलते हैं कट इन प्रेशर, मतलब सेवन पॉइंट वन बार का नीचे जैसा एयर प्रेशर ड्रॉप हो जाएगा फिर वो सिस्टम में चार्ज करने शुरू कर देगा। जैसा एट पॉइंट वन बार प्रेशर हो गया सिस्टम में तो वो चार्ज करना सिस्टम में बंद कर देगा, वो एयर को डायरेक्ट एटमॉस्फेयर में रिलीज कर देगा। अभी यहाँ पे एक और सवाल आता है कि जैसा हम यहाँ पे देख रहे हैं डेसिकेंट बेड और कोलोसेंट फिल्टर, ये ऑयल को रोकता है, ये आपको हवा से जो मॉइस्चर है उसको सोख लेता है। अभी आप सोचेंगे जो जैसा डेली गाड़ी दस घंटा पंद्रह घंटा बीस घंटा चल रहा है और इतना सारे ऑयल और आपको मॉइस्चराइजर सोच रहे हैं, तो ये लेके कर क्या रहे हैं, ऑयल को तो कहीं डिस्चार्ज या मॉइस्चर को कहीं छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो फिल्टर कितना देर तक चलेगा, कितना वो एब्जॉर्ब करेगा मॉइस्चर या ऑयल। सो इसके लिए भी एक सिस्टम है, जैसा आपको जा रहा है, जैसा एयर आपको एंटर हुआ है यहाँ से थ्रू अनलोडर valve, ये गया आपको सिस्टम में, ये कोलोसेंट फिल्टर से कोलोसेंट मतलब ऑयल को पार्टिकल निकाल दिया, फिर डेसिकेंट बेड में जाके उसको डेसिकेंट बेड से आपको मॉइस्चर जो है वो सोख लिया, फ्रेश जो ड्राई एयर है वो आके यहाँ से आउट हो जा रहा है एयर। और जैसा कट आउट प्रेशर मतलब एट पॉइंट वन बार सिस्टम में एट पॉइंट वन बार प्रेशर हो गया, तो ये अनलोडर valve उसको मतलब यहाँ पे जो भी फिल्टर एयर हो रहा है उसको जाने नहीं देगा बाहर, यहीं पे रोक देगा। तो जैसा यहीं पे रोक देगा सिस्टम, कंप्रेसर तो कंटिन्यू प्रेशर दे रहा है इसको जब तक इंजन चलेगा। तो जैसा यहाँ पे अनलोडर valve प्रेशर को रोक दिया, आगे जाने नहीं देगा, एट पॉइंट वन पर हो गया, तो क्या करेगा, एयर Air dryer का अंदर एक बैक प्रेशर क्रिएट करेगा। जैसा पहले क्या हो रहा था, एक फिल्टर का अंदर से एयर जाके बाहर से फिल्टर होके फिर सिस्टम में चले जा रहा था। जैसा वो रोक दिया, यहाँ पे कट आउट प्रेशर एट पॉइंट one पर रोक दिया, तो सिस्टम में एयर क्या होगा, तो उल्टा मूव करेगा, जैसा ये बाहर तरफ से फिर मूव करने लगेगा। जैसा सिस्टम में प्रेशर और नहीं चाहिए तो जैसा प्रेशर इधर से आ रहा है कंप्रेसर से, तो ये बाहर से मूव करेगा, जाके कोलोसेंट फिल्टर के ऊपर से रिएक्ट करेगा। इसी कंडीशन में कोलोसेंट फिल्टर के अंदर जितना मॉइस्चर जमा हुआ और ये डेसिकेंट बेड के अंदर जितना मॉइस्चर जमा हुआ, ये एयर बैक प्रेशर मारेगा, तो एयर ऐसा बैक प्रेशर मार के थ्रू अनलोडर valve बाहर एडजस्ट हो जाएगा एटमॉस्फेयर में। तो अब गाड़ी में देखते हैं जब कुछ देर चलने के बाद एक chhikni का आवाज भी गाड़ी में आता है, तो वो आवाज इसीलिए आता है कि हमारे सिस्टम में प्रेशर कंप्लीट हो गया, प्रेशर एट पॉइंट वन बार पहुंच गया। जो एक्स्ट्रा प्रेशर हो रहा है वो Air dryer का अंदर ऐसा बैक प्रेशर मार के डेसिकेंट बेड और पॉल्यूशन फिल्टर के अंदर जो भी कचरा था या जो मतलब आपको मॉइस्चर ऑयल जो भी था, ये थ्रू अनलोडर valve ये पूरा बाहर रिलीज कर देगा, मतलब फिल्टर को साफ कर देगा। तो कभी कभी देखेंगे आप टैंक में, इसका आगे जब टैंक रहेगा, टैंक में पानी जमा होता है या पाइप में ऑयल गिरते हुए देखेंगे, जैसा ब्रेक चेम्बर हो गया या स्प्रिंग ब्रेक एक्चुएटर के पास देखेंगे, तो उस टाइम आपको ये समझ लेना चाहिए कि इसका अंदर जो फिल्टर लगा है वो फिल्टर का कैपेसिटी खत्म हो गया, मतलब वो फिल्टर भी चेंज करने का पोजीशन में आ गया। कभी देखेंगे यहाँ से ज्यादा ऑयल गिर रहा है तो इसका मतलब ये हो गया कि आपका जो कंप्रेसर वो चल रहा है ज्यादा, वहां से ऑयल लीकेज हो रहा है, कहीं से भी जो ऑयल एयर के अंदर से आके ये Air dryer के अंदर से ये रिलीज हो रहा है, मतलब वहां से ऑयल लीकेज ज्यादा हो गया। ये आप मेंटेनेंस के अंदर ये सब चीज कर सकते हैं। तो ये है basic air dryer. Air dryer से जैसा एयर आउट हो गया तो इसके बाद एक मेजर और कंपोनेंट रहता है, वो है आपको Q S P V, quadruple system protection valve. Quadruple system protection valve में आपको चार डिस्ट्रीब्यूट पोर्ट रहता है, एक इनपुट पोर्ट और चार डिस्ट्रीब्यूट पोर्ट रहता है। ये चार डिस्ट्रीब्यूट पोर्ट रहता है। ये चार डिस्ट्रीब्यूट पोर्ट किस लिए, इक्कीस नंबर, इसमें आप पांच नंबर देखेंगे, one, twenty one, twenty three, twenty four, twenty three, twenty four, चार पोर्ट आप देखेंगे। ये इक्कीस हमेशा रियर एक्सेल के लिए, रियर एक्सेल का ब्रेक के लिए जो टैंक है, जो स्टोरेज मतलब जो reservoir tank, air reservoir tank है, वो रियर एक्सेल के लिए जो रिजर्वर टैंक है उसमें इक्कीस नंबर पाइप हमेशा जाता है। उसमें बाईस नंबर पाइप कहाँ से सप्लाई, मतलब कहाँ डिस्ट्रीब्यूट करते हैं एयर को, एयर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं फ्रंट एक्सेल में, जो फ्रंट एक्सेल ब्रेकिंग के लिए जो रिजर्वर टैंक है उसके लिए बाईस नंबर पोर्ट से उसको डिस्ट्रीब्यूट होता है। फ्रंट एक्सेल ब्रेकिंग के लिए जो एयर रिजर्वर टैंक है उसमें बाईस नंबर से हमेशा एयर सप्लाई होता है। तेईस नंबर से कहाँ सप्लाई होता है, ये आपको पार्किंग ब्रेक के लिए, पार्किंग ब्रेक या हैंड ब्रेक जो भी बोल सकते हो, उसके लिए तेईस नंबर पोर्ट से कनेक्शन होता है। और चौबीस नंबर पोर्ट जो है वो एसेसरीज, वो एसेसरीज कनेक्शन के लिए, जैसे आपको आप कोई गाड़ी में ट्रक में आप देखेंगे लिफ्ट एक्सेल है, बस में एयर सस्पेंशन है, और आपको लेवलिंग कंट्रोल valve है, वो सब कोई भी मतलब क्लच बूस्टर हो गया, एयर हॉर्न हो गया, वो सब कनेक्शन के लिए चौबीस नंबर कनेक्शन से हमको कनेक्शन लिया जाता है, या चौबीस नंबर कनेक्शन से वो सब सिस्टम एसेसरी सिस्टम के लिए डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है यार। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि Air dryer जो है एयर ड्राई करके ऑयल और मॉइस्चर मतलब एब्जॉर्ब करके जो आगे सिस्टम में भेज रहा है, यहाँ पे Q S P V quadruple system protection valve की जरूरत क्या है? ये तो डायरेक्ट हम चारों तरफ भेज सकते थे, इसका कोई जरूरत ही नहीं है। इसका जरूरत है Quadruple system protection valve के अंदर आप देख रहे हैं, ये जो लाल लाल आपको दिख रहा है, ये आपको स्प्रिंग लोडेड valve रहता है अंदर। स्प्रिंग लोडेड valve का बहुत सारे फंक्शन भी रहते हैं। ये स्प्रिंग लोडेड valve के फंक्शन है, जैसा इक्कीस नंबर पोर्ट के अंदर मतलब जो स्प्रिंग लोडेड valve है और बाईस नंबर पोर्ट के अंदर स्प्रिंग लोडेड valve है, वो आपको ज्यादा प्रायोरिटी मिलेगा गाड़ी में। जैसा सिस्टम में कुछ एयर नहीं है, हम गाड़ी स्टार्ट किया, एयर D D U से Air dryer से फिल्टर होके Q S P V में गया। Q S P V ये करेगा कि पहले फर्स्ट एयर भेजेगा इक्कीस और बाईस नंबर पोर्ट को, मतलब फ्रंट एक्सेल का ब्रेकिंग और रियर एक्सेल ब्रेकिंग के लिए जो रिजर्वर टैंक है, एयर रिजर्वर टैंक, उसमें दोनों में भेजेगा। तो जैसा स्टार्ट किया गाड़ी तो शुरू में इक्कीस और बाईस को भेजेगा, तेईस चौबीस को एयर नहीं भेजेगा Q S P V. इसका अंदर ऐसा स्प्रिंग लोडेड valve है जो फर्स्ट प्रायोरिटी इक्कीस और बाईस सर्विस ब्रेक का जो रिजर्व है उसमें उसको उसमें आपको एयर भेजेगा। जैसा एयर आपको रीच हो गया फाइव पॉइंट जीरो या फाइव पॉइंट फाइव, जैसा आपको बिल्ट अप हो गया प्रेशर फाइव पॉइंट जीरो या फाइव पॉइंट फाइव बार, तो उस टाइम फिर ओपन होगा तेईस नंबर पोर्ट। थोड़ा देर तेईस नंबर पोर्ट में वो एयर को जाने देगा, फिर जैसा सिक्स पर पहुंच गया फिर उसको वो एयर को सप्लाई करेगा, चौबीस नंबर पोर्ट को फिर सप्लाई करना चालू कर देगा। मतलब चारों जो पोर्ट है डिस्ट्रीब्यूट के लिए वो डिस्ट्रीब्यूट अलग अलग टाइम पे करेगा, एक साथ सबको डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेगा। फर्स्ट डिस्ट्रीब्यूट करेगा इक्कीस बाईस को, फाइव पॉइंट फाइव या फाइव पॉइंट जीरो प्रेशर ऑफ होने के बाद फिर वो तेईस को डिस्ट्रीब्यूट करेगा, तेईस को डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद चौबीस को डिस्ट्रीब्यूट करेगा। ये है Q S P V का मेन काम है। एज पर मतलब जो इसके अंदर सेट किया हुआ है वैल्यू, वो वैल्यू सेट के हिसाब से वो अलग अलग टाइम पे ये अलग अलग पोर्ट में एयर भेजेगा। इसका भी कुछ कारण होगा, क्यों ऐसा जरूरत क्यों है जो अलग अलग समय पे अलग अलग पोर्ट में प्रेशर भेजने का, या क्या काम है जो पहले इक्कीस बाईस में भेजेगा, तेईस में नहीं भेजेगा, चौबीस में नहीं भेजेगा, इसका भी एक रीजन है। जैसे आपका गाड़ी में बिल्कुल प्रेशर नहीं है, बिल्कुल जीरो प्रेशर है और आपका गाड़ी पार्किंग ब्रेक में कहीं ग्रेडियंट में खड़ा है, सपोज एक फैक्ट में बता रहा हूँ, ग्रेडियंट में खड़ा है, अगर हम Q S P V गाड़ी में नहीं लगाएंगे, डायरेक्ट कनेक्शन दे देंगे वॉल एयर सिस्टम के साथ, ये जो Air dryer से निकला है वो कनेक्शन गाड़ी का सिस्टम के साथ दे देंगे, तो उसी कंडीशन में क्या होगा, जैसा आपको एयर जैसा सिस्टम में एयर जाने लगेगा, चारों तरफ एयर जाएगा, सब सिस्टम में पूरा एयर जाएगा, तो सर्विस ब्रेक के लिए मिनिमम कोई प्रेशर का जरूरत पड़ता है। उतना देर उतना देर में अगर वो एयर जाके तेईस में जाके पार्किंग ब्रेक को रिलीज कर दिया तो कहीं भी जाके गाड़ी का एक्सीडेंट हो सकते हैं। तो ये सब चीज को बचाने के लिए जैसा हमको ये सेफ्टी जरूरी करना है, जो हम पार्किंग ब्रेक निकालने का पहले हमारा जो सर्विस ब्रेक है वो सर्विस ब्रेक में पूरा हमको एयर कांस्टेंट मतलब जरूरी है। अगर पार्किंग ब्रेक हम छोड़ दिया और ये हमारा सर्विस brake system में कोई एयर है ही नहीं तो हम गाड़ी को कैसे रोकेंगे, सो एक्सीडेंट हो सकते हैं। सो इसीलिए Q S P V बनाए गए, जो मतलब पार्किंग ब्रेक छोड़ने के पहले हम ये इंश्योर हो जाएंगे कि हमारा जो सर्विस ब्रेक है वो एक्टिव है। अगर पार्किंग ब्रेक हम छोड़ दिए तो सर्विस ब्रेक से हम गाड़ी को रोक लेंगे। ये सब चीज इंश्योर करने के लिए हमारा Q S P V बनाया गया, quadruple system protection valve. और ये मेंटेनेंस करना बहुत जरूरी है। जैसा अगर कंप्रेसर लीकेज हो गया, बहुत ज्यादा ऑयल आ रहा है या ऑयल सिस्टम आगे जाएगा तो बहुत सारे चीज को डैमेज, रबर वगैरह को डैमेज कर सकते हैं। तो उसको डैमेज वगैरह रोकने के लिए पीरियोडिक मेंटेनेंस करना बहुत जरूरी है। और ये जो सिस्टम है, मैं आपको थोड़ा सा एक छोटा सा टिप्स देना चाहता हूँ। एक ही एयर सिस्टम में आप देखेंगे हमेशा Air dryer जो है उसमें वन नंबर जो पोर्ट है वो एंटर है, टू नंबर जो पोर्ट है वो आउटर है, मतलब फिल्टर होने के बाद जो आउट होता है सिस्टम के लिए। और Q S P V में देखेंगे वन नंबर पोर्ट है एंटर के लिए, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four सब आउट के लिए। तो एक बात आप ध्यान में रखिए, जैसा अभी कोई आप वो नया गाड़ी है, गाड़ी का Air brake system के बारे में आपको पता नहीं है और कुछ खराबी हुआ तो आप ये जानेंगे जो जो सिस्टम मतलब Q S P V से या या जो भी कंपोनेंट्स है, अगर पोर्ट का नंबर वन से शुरू होता है इसका मतलब वो जो कंपोनेंट है उसमें एयर इन हो रहा है। पोर्ट का नंबर वन से स्टार्ट होता है, जैसा वन हो गया, इलेवन हो गया और ट्वेल्व हो गया, ये सब जो नंबर है मतलब वो कंपोनेंट में एयर इन हो रहा है। और कंपोनेंट से जैसा एयर बाहर जा रहा है मतलब आउट हो रहा है, आउट होने का पोर्ट नंबर हमेशा टू से स्टार्ट रहेगा, जैसा two, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four. अब यहाँ पे देखेंगे एक नंबर पोर्ट हमेशा इन है, यहाँ पे एक नंबर पोर्ट इन है, यहाँ पे दो नंबर पोर्ट आउट है, यहाँ पे टू से twenty one, twenty two, twenty three, twenty four ये भी आउट है। इसके बाद जैसे आप डुअल ब्रेक valve में जाएंगे वहां पे ट्वेंटी इलेवन और ट्वेल्व रहेगा इन और ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू रहेगा आउट। जैसे स्प्रिंग ब्रेक एक्चुएटर में आप जाएंगे तो इलेवन रहेगा, इलेवन रहेगा आपको सर्विस ब्रेक के लिए एंटर और ट्वेल्व रहेगा आपको हैंड ब्रेक या पार्किंग ब्रेक के लिए एंटर। सो, ये एक छोटा सा टिप्स है, आपको जाके कहीं मतलब टेस्ट करने की जरूरत नहीं है। Cutting pressure seven point one bar, cut out pressure eight point one bar. ये जो अनलोडर valve है इसमें सेटिंग का ऑप्शन भी दिया है। अगर आपको रिक्वायरमेंट थोड़ा एट पॉइंट फाइव बार हो तो आप यहाँ से सेटिंग करके इसको एट पॉइंट फाइव बार कर सकते हैं। एट पॉइंट वन पर एकदम बिल्कुल स्टैंडर्ड है ना, उसको ज्यादा बढ़ाइए ना कम कीजिए, क्योंकि ज्यादा बढ़ाने से वो सिस्टम में फिर सेटिस्फैक्टरी काम नहीं कर पाएगा, वो कहीं पाइप को फोड़ देगा या कुछ लीकेज वगैरह ज्यादा हो जाएगा, पाइप फट जाएगा, कुछ भी हो सकते हैं।
तो ये है basic D D U sorry air dryer और Q S P V. Air dryer और Q S P V को दोनों को एक ही कंपोनेंट जो बना दिया उसको नाम है D D U, drying and distribution unit. अब देख रहे हैं पहले गाड़ी में Air dryer होता था, फिर बाद में Q S P V अलग से सेपरेट रहता था, बीच में एक छोटा सा इंटरमीडिएट पाइप था, दोनों कंपोनेंट अलग अलग रहता था। अभी नया गाड़ी में आप देखेंगे एक ही कंपोनेंट है D D U, जिसका नाम है ड्राइंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट। वो क्या होता है, ये Q S P V को लाके जस्ट यहाँ पे फिट कर दिया, बाकी अलग कुछ नहीं है, सब सेम काम है, सब सेम चीज काम करते हैं, सेम तरीके से आपको एयर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे देखा है Q S P V कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो उसी तरीके से Q S P V को लाके यहाँ डाल दिया, बाकी सब सिस्टम सेम है। और ये है आपका Air dryer और वो Q S P V दोनों मिला के D D U हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे Air dryer, Q S P V और D D U का क्या काम है और कैसे सिस्टम में एयर भेजते हैं सेपरेट वाइज। और आगे जाके हम वीडियो में देखेंगे ये इसके आगे और जो जो कंपोनेंट है, जैसा क्विक रिलीज valve है, R G two relay valve है, spring brake actuator, brake chamber, ये सब बारे में हम और आगे वीडियो में देखेंगे। और ये भी देखेंगे जैसा टू एक्सएल में या फोर एक्सएल, फिफ्थ एक्सएल, ये सब गाड़ी में ब्रेकिंग सिस्टम कैसे काम करती है, कैसे मॉडिफिकेशन किया गया है ब्रेकिंग सिस्टम और इजी और बेहतर होने के लिए। अगर आपको इस बारे में और कुछ जानकारी चाहिए तो जरूर मुझे कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। और जिसको ये चीज जरूरत है, जिसको जानकारी चाहिए ये सब बारे में, तो उनको वीडियो जरूर शेयर कीजिए। Thank you for बने रहने के लिए।